खुशियों को समेट के मत रखो सिर्फ अपने सपनों में, इसको बांट दो अपनों में, क्योंकि सुना है बांटने से खुशियाँ और बढ़ जाती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं Reena vyas, स्वागत है आपका Reena vyas चैनल में। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को लाइक कर दीजिए, इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए और इसको अपने फ्रेंड्स और रिलेशन में शेयर कर दीजिए। आज मैं ऐसी रेमेडी आपके पास लेकर आई हूँ, ऐसा ब्यूटी टिप्स लेकर आई हूँ जो आप अगर कुछ काम भी कर रहे हैं, आप किचन में खाना बना रहे हैं या और भी बहुत सारे काम होते हैं हमारे घर में, अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं तो उसको करते करते इस ब्यूटी टिप्स को इजीली यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक्स्ट्रा टाइम देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फटाफट बातें नहीं करते हैं और देख लेते हैं इसको हमने किस तरह से तैयार किया और इसका यूज़ किस तरह से करना है।
सबसे पहले हमने यहाँ पे एक पटेटो का पीस लिया है। इसमें इस तरह से आप किसी भी शार्प चीज़ से, चाकू से इस तरह से चीरे लगा दे। इसके अंदर आपको ऐड करना है थोड़ा सा हनी। ये ऐसा आपका काम हो गया है कि आप किचन में खड़े खड़े भी इसको लगा सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हमने हनी डाल दिया। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा हमारा मिल्क पाउडर। ये देखिए, मिल्क पाउडर आपको बहुत इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा और ये आपकी स्किन में मॉइस्चर को बना के रखता है, साथ में आपकी स्किन में ग्लो भी लाएगा और ये स्किन, इसमें ह्यूमेक्टेंट्स होते हैं। हनी स्किन को बहुत अच्छी तरह से मॉइस्चराइज करता है, क्योंकि अभी विंटर सीजन चालू हो गया है, गुलाबी ठंड पड़ने लग गई है, तो स्किन भी हमारी थोड़ी सी ड्राई रहती है, तो ये ड्राइनेस को पूरी तरह से ख़त्म करेगा। ये एक चीज़ हमारी तैयार हो गई, पटेटो, जो हमारे किचन में इजीली अवेलेबल हो जाता है। इसी तरह से हम दूसरी चीज़ बनाएंगे, टमाटर। टमाटर को बहुत ज़्यादा कट लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि ऑलरेडी इसमें जगह होती है। इसमें भी हमको डाल देना है थोड़ा सा हनी। ये मैंने इसमें थोड़ा सा हनी ऐड कर दिया है। ये बहुत अच्छी तरह से अंदर उतर जाएगा और इसमें भी हम फिर से ऐड करेंगे हमारा मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से फेस में बहुत अच्छा ग्लो आता है। आप इसमें मिल्क पाउडर की जगह मिल्क को भी ऐड कर सकते हैं या मलाई को भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन बहुत लोग मलाई से चिढ़ते हैं, मलाई को पसंद नहीं करते हैं, इसलिए आप मिल्क पाउडर का, अगर आपको मलाई पसंद नहीं है तो आप मिल्क पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। कुकुम्बर को आपको लेना है, उसमें भी इसी तरह से आपको पीसेस करना है, इसमें चीरे लगाना है। कुकुम्बर को लेना है, उसमें हम ऐड करेंगे सिर्फ दो बूंद हनी, बहुत हो जाता है। और इसमें फिर से हम ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, बहुत अच्छी तरह से अंदर उतर जाएगा और इसको फेस पे आपको लगा देना है। अब लास्ट में हमारा आता है एलोवेरा। एलोवेरा जेल जो होता है वो पिंपल्स के लिए भी बहुत अच्छा होता है और इसमें नेचुरल ह्यूमक्टेंट्स होते हैं जो आपकी स्किन में ग्लो लेके आते हैं, आपकी स्किन में मॉइस्चर, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करते हैं और स्किन में जो एक लचीलापन होता है उसको ये ख़त्म नहीं होने देते, इसलिए इसका यहाँ पे यूज़ किया है। एलोवेरा जेल में पॉइजन होता है, एक ऐसा केमिकल होता है जो स्किन को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, इसलिए मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया है, आप उसको जाके देख लीजिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दिया है, तो आप उसको जाके देख लीजिएगा कि एलोवेरा को किस तरह से आपको यूज़ करना है, उसका केमिकल जो हानिकारक केमिकल है उसको कैसे निकालना है। तो ये एलोवेरा लिया है मैंने, इसको बीच में से मैंने कट कर लिया था, इसमें भी आपको चाकू से कट लगा देने हैं और कट लगाने के बाद वही प्रोसेस हम इसमें यूज़ करेंगे। हम थोड़ा सा इसमें हनी लेंगे, हनी के बाद में थोड़ा सा milk powder. Friends, aloe vera gel जो होता है वो पिंपल्स को भी ख़त्म करता है, तो इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि हल्दी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। अगर आपको पिंपल्स है स्किन में तो ये पूरी तरह से उसको ख़त्म करेगा। तो इसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी भी ऐड की है। इसको भी आपको अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर लेना है। ये बहुत अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएगा, सारा जेल के साथ में मिक्स हो जाएगा और इसको आपको फेस पे लगाना है। तो यहाँ पे हमारी ये चार चीज़ें तैयार हो गई है जो किचन में इजीली आप खड़े खड़े ही इस रेमेडी को, ये जो आ, मैंने यहाँ पे आपको स्किन के लिए बताया, इसको आप यूज़ कर सकते हैं, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं और इसके लिए आपको एक्स्ट्रा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। ये आप कोई भी काम करते करते भी इसको कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसको फेस पे लगाना कैसे है।
तो अब देख लेते हैं इसका यूज़ कैसे करना है। मैं यहाँ पे एलोवेरा का यूज़ करके आपको बता रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी सी पिंपल्स की प्रॉब्लम है। तो ये हमने तैयार कर लिया है। इसको इसी तरह से आपको स्किन में सर्कुलर मोशन में इसका मसाज करना है। इसको आपको तब तक आपको फेस में इसका मसाज करना है जब तक कि इसके अंदर जो जेल है वो जेल जब तक ड्राई नहीं हो जाता, मतलब एलोवेरा का ये जो पीस है जब तक इसमें ड्राइनेस नहीं आ जाती, ये ड्राई नहीं हो जाता, तब तक आपको स्किन में इसका मसाज करना है। अगर आपके पास मसाज करने का टाइम नहीं है तो आप इसको लगा के भी छोड़ सकते हैं। आप जब तक काम कर रहे हैं तब तक इसको लगा रहने दीजिए, उसके बाद में आप इसको वॉश कर लीजिए। जब तक लगा रहेगा तब तक ये आपकी स्किन को ट्रीट करेगा, बहुत अच्छी तरह से आपकी स्किन को ट्रीट करके और इसमें से बैक्टीरिया को निकालेगा, आपकी स्किन को स्मूथ करेगा, सॉफ्ट करेगा। रिंकल की प्रॉब्लम है तो उसको भी ख़त्म करेगा। साथ में अगर आपको पिंपल्स है, एक्ने है, तो उसको तो ये पूरी तरह से ख़त्म करेगा और स्किन को सॉफ्ट भी रखेगा, मुलायम भी रखेगा। इसी तरह से हमको बाकी चीज़ों का भी यूज़ करना है, जैसे टमाटर हो गया या फिर कुकुम्बर हो गया या फिर
पटेटो हो गया। इसी तरह से सर्कुलर मोशन में आपको इसको लगाना, कम से कम 10 से 15 मिनट तक आप इसको लगा के रखिए तो आपको इसके बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो? आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताना। इसको यूज़ करना है, उसको यूज़ करने के बाद में आपको क्या फ़ायदा हुआ है उसके बारे में भी आप लिख के बताना। ये ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप डेली यूज़ कर सकते हो, आपकी स्किन पे लगा सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और प्रीवियस वीडियो को देख लेना। कल मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ आपके साथ आऊँगी। तो आपकी कोई भी प्रॉब्लम्स हो तो आप कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगी, क्योंकि मैं अभी दिवाली तक डेली एक वीडियो बना रही हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इसी तरह से मेरे वीडियो को देखते रहिए। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching my video.